आपको नहीं लगता कि द क्रिटिसिज्म इज़ अनफेयर, क्योंकि जब से उद्धव जी की सरकार आई थी तो कोविड था, आप जब आपने सत्ता संभाला तो कोविड खत्म हो चुका था, तो कोविड के दौरान तो कहीं पे भी, अ, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी नहीं था, कोई भी प्रोजेक्ट कहीं पे भी नहीं चल रहा था।
देखिए, सबसे बड़ा तो मिथ ये है क्योंकि इंडियन रेलवेज ने सबसे ज़्यादा काम कोविड के समय किया। हमारे एनएचएआई ने सबसे लंबे रास्ते कोविड के समय बनाए। एक शॉर्ट स्पैन था कोविड के समय कि जिस समय काम बंद थे, उसके बाद इतने बड़े पैमाने पर सारे काम हुए। बाकी छोड़ दीजिए, इंडिया में कोविड के समय बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट आया, बहुत एफडीआई आया। आप देखिए, मैं जिस समय मुख्यमंत्री था तो चार साल लगातार from 15 to 19 Maharashtra was leading in FDI, हम नंबर वन थे। और कैसे नंबर वन थे तो उसमें दो साल ऐसे थे कि हमारे बाद में जो चार राज्य थे उन चारों स्टेट का इन्वेस्टमेंट एक साथ कर दीजिए, उससे भी ज़्यादा हमारा इन्वेस्टमेंट था। और फिर हमारी सरकार गई, पहले साल एक साल बाद गुजरात नंबर वन हुआ, उसके अगले साल कर्नाटक नंबर वन हुआ। हमारी सरकार वापिस आई, इस एक साल में हमने वापस maharashtra को नंबर वन लाया। इस साल वापस एफडीआई में नंबर वन इज maharashtra. देखिए, उद्धव जी की सरकार में काम क्यों नहीं हो पाए? सेंट्रल गवर्नमेंट रेलवेज के लिए पैसा देती है, स्टेट कंट्रीब्यूशन देना पड़ता है। उनकी सरकार ने निर्णय लिया हम स्टेट कंट्रीब्यूशन नहीं देंगे तो कैसे पैसा आएगा, कैसे काम होंगे। हमारी सरकार आई, हमने कहा हम स्टेट कंट्रीब्यूशन देंगे। तेरह हजार करोड़ रुपया, thirteen thousand crore have been allotted to Maharashtra this year for railways. तो कुल मिलाकर उनका जो पूरा कार्यकाल रहा ये झगड़ों में, सेंट्रल गवर्नमेंट से एक प्रकार का उन्होंने एक दूरी बनाई। और सबसे बड़ी बात यह है कि, और ये मैं नहीं कहता, शरद पवार जी ने अपनी बायोग्राफी अभी, अ, पब्लिश की है, उनकी बायोग्राफी में वो कहते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री अपने ऑफिस में ढाई साल में केवल दो बार गए, only twice he went to his office. तो निर्णय नहीं होते थे। उनके लोग क्यों टूटकर हमारे साथ आए? क्योंकि उनके लोग मजाक में कहते थे कि हमारे मुख्यमंत्री जेब में पेन ही नहीं रखते, it doesn't sign. तो ऐसी सरकारें नहीं चलती है।